हरियाणा और जम्मू कश्मीर के चुनावी नतीजे आ चुके हैं और पूरे देश की निगाहें इन दोनों राज्यों, एक यूनियन टेरिटरी और एक राज्य के ऊपर है। दोनों में 90-90 सीटें हैं और नतीजा भी लगभग एक जैसा ही। एक जगह यानी कि जम्मू कश्मीर में उनचास सीटें लेकर के congress और नेशनल कॉन्फ्रेंस की सरकार बन रही है और भाजपा की सरकार बन रही है हरियाणा में अड़तालीस सीटें लेकर के। पर बड़े मैसेज क्या हैं आज कर, आज के जो चुनावी नतीजे हैं, क्या मैसेज आने वाले चुनाव के लिए और देश की राजनीति के लिए इन नतीजों में छुपे हैं? क्या ये एक प्रो इंकम्बेंसी वोट है? सबसे बड़ा सवाल आज का यही है और हम ये क्यों कह रहे हैं, आइए आपको आंकड़ों के साथ बताते हैं। पहली बात, जम्मू कश्मीर में bjp का सबसे ज्यादा वोट शेयर है नेशनल कॉन्फ्रेंस के मुकाबले। नेशनल कॉन्फ्रेंस का वोट शेयर है तेईस दशमलव चार प्रतिशत और bjp का पच्चीस दशमलव छह प्रतिशत वोट शेयर है। साथ ही साथ अगर हम बात करें अगला फैक्टर, जम्मू कश्मीर में bjp की सीटें 25 से बढ़कर के 29 तक पहुंच गई हैं, यानी कि सबसे अच्छा प्रदर्शन अब तक का किया है bjp ने जम्मू कश्मीर में। फिर अगर हम बात करें हरियाणा की, तो bjp ने वहां भी ऐतिहासिक सीटें और वोट शेयर हासिल किए हैं। देखिए कैसे 2014 से लेकर 2024 तक उनका प्रदर्शन रहा है। 2014 में जब मोदी वेव चल रही थी पूरे देश में, तब उन्होंने सैंतालीस सीटें हरियाणा असेंबली इलेक्शन में जीती थी। फिर 2019 में उन्हें पूर्ण बहुमत नहीं मिला था, घट करके उनकी सीटें 40 हो गई। पर 10 साल की एंटी इनकम्बेंसी के बाद यह कहा जा रहा था कि bjp साफ हो जाएगी, उसके बजाय उनकी सीटें बढ़ करके 40 से अब 50 तक पहुंच चुकी हैं। 50-49 के बीच, 48-50 के बीच में अभी उनकी सीटें बताई जा रही हैं। और आखिरकार चौथा फैक्टर, 2019 में bjp का वोट शेयर था छत्तीस छत्तीस दशमलव चार प्रतिशत वोट शेयर था उनका हरियाणा में, जो कि अब वोट शेयर बढ़ करके उनतालीस दशमलव आठ प्रतिशत हो चुका है। तो ये चार बड़े फैक्टर जिससे हम ये पूछ रहे हैं कि क्या ये प्रो इंकम्बेंसी या प्रो मोदी वोट पड़ा है। अब अगर हम ध्यान दें जम्मू कश्मीर की ओर, तो जम्मू कश्मीर में एक बहुत ही अच्छा संदेश जो कि इंडिया फर्स्ट का संदेश है, यानी कि बुलेट की बजाय लोगों ने बैलेट को चुना है। ये एक पहला चुनाव था जहां पर जो अलगाववादी सोच रखने वाले जमाते इस्लामी के कैंडिडेट हैं वो भी निर्दलीय के तौर पर लड़े थे। उसके बावजूद जम्मू कश्मीर से निकल करके क्या चुनावी संदेश आ रहा है, आप देखिए। इंजीनियर रशीद का अवामी इत्तेहाद पार्टी, उनको सिंबल तो नहीं मिला था, निर्दलीय के तौर पर उनके लोग लड़े थे। सैंतीस सीटों पर उन्होंने अपने कैंडिडेट लड़ाए थे और उनमें से सिर्फ एक, यानी खुद उनकी जो अपनी सीट हुआ करती थी लांगेट, वहां से उनके भाई जीते हैं। सैंतीस पर लड़े, महज एक जीते। जमाते इस्लामी के समर्थन से नौ निर्दलीय मैदान में थे, उनमें से एक भी नहीं जीता है। सब के सब निर्दलीय जो कि जमात के सपोर्ट से लड़ रहे थे वो सब हार गए हैं। अगर हम बात करें पीडीपी की, आ, रिजर्व सीटें देख लीजिए, जो ट्राइबल रिजर्व सीटें हैं उनमें bjp को काफी नुकसान हुआ है। एक भी सीट जो कि पीर पंजाल के इलाके में ये ट्राइबल सीटें थी जहां पे गुजर, बकरवाल, पहाड़ी वोटर्स हैं, वहां पर सबसे ज्यादा सीटें जीती है नेशनल कॉन्फ्रेंस ने। दो निर्दलीय जीते हैं और एक congress जीती है। bjp का यहां पे सूपड़ा साफ है। फिर बात कर लेते हैं कि जो एससी सीटें हैं, यहां पर जो दलित पॉपुलेशन है, सात की सात सीटें जो एससी डोमिनेटेड सीटें हैं वो भारतीय जनता पार्टी के खाते में गई हैं। पीडीपी, साउथ कश्मीर पीडीपी का गढ़ माना जाता था, खुद वहां से महबूबा मुफ्ती पहले लोकसभा चुनाव हार गई और अब उनकी बेटी इल्तिजा मुफ्ती भी वहां से ही लड़ी थी साउथ कश्मीर से। वहां की 18 सीटें पीडीपी हार चुकी है। तो ये बड़े संदेश चुनावी नतीजों से हमें मिल रहे हैं। कश्मीर में इंडिया फर्स्ट साफ तौर पर कश्मीरी वोटर ने यह मैसेज दिया है। स्ट्राइक रेट की अगर बात करें तो जम्मू कश्मीर में congress का स्ट्राइक रेट 26% है। उन्होंने सारे सीटें नहीं लड़ी थी, पर जो लड़ी भी हैं 32 सीटें उन्होंने लड़ी थी कुल जम्मू कश्मीर में मिलाकर के, और उसमें उनकी स्ट्राइक रेट 26% है। bjp ने ऐतिहासिक 29 सीटें जम्मू कश्मीर में इस बार जीती हैं। तो क्या क्या ये सच में जो हम प्रो इंकम्बेंसी की बात कर रहे हैं वो हुआ है? हर्षवर्धन त्रिपाठी वरिष्ठ पत्रकार हमारे साथ हैं, बशीर असद सीनियर जर्नलिस्ट जम्मू कश्मीर के हमारे साथ हैं। हर्षवर्धन जी, किसी को उम्मीद नहीं थी, सब कह रहे थे कि भाजपा और खुद congress ने कहा था पिछली बार हाफ इस बार साफ, सब कुछ उल्टा हो गया। प्रो इंकम्बेंसी है क्या ये?
देखिए पद्मजा जी, कम से कम मैं ये कह सकता हूं कि मैं ये नहीं कह रहा था कि ये इस तरह से congress जीत रही है, और ये तो मैं मतलब टीवी की दुनिया में और सोशल मीडिया में कुछ छिपता नहीं, क्योंकि मेरा बड़ा सीधा सा मानना है कि अगर दलित और जाट एक साथ मिलकर वोट करता तो congress को 70 प्लस सीटें मिलती, लेकिन ऐसा होता दिख नहीं रहा था। एग्जिट पोल्स या जो पत्रकार या जो लोग थे वो थोड़ा डरे हुए थे, क्योंकि अभी जब 2024 का लोकसभा चुनाव हुआ तो उन चुनावों ने थोड़ा डरा दिया उनको, उसमें उन्होंने भारतीय जनता पार्टी को और नीचे कर दिया, नंबर एक। नंबर दो, ये 90 में से सिर्फ 60 सीटों पर भारतीय जनता पार्टी मजबूत पार्टी है, उतने की ही है, क्योंकि ये कहा गया कि भाई जाट डोमिनेंस है, देखो गांव में तो भाजपा प्रत्याशी घुस ही नहीं पाता है, लाठी लेके लोग बाहर खड़े रहते हैं। लेकिन लोकतंत्र में लठ तंत्र नहीं चलता है, लाठी से आप डरा सकते हैं। अब लाठी से चलता होता तो रशीद इंजीनियर भी तो कमाल ही करता ना। एक बार जब उसको लगा कि वो आकांक्षा है, लोगों के एस्पिरेशंस को है, तो उसने उमर अब्दुल्ला को हरा दिया। और जब लगा कि नहीं नहीं ये तो लाठी वाला ही है, ये तो वहां bjp की बी टीम करके कहा गया, कहा गया कॉम्प्रोमाइज प्रॉक्सी है, चढ़ गया, नहीं हुआ। भारतीय जनता पार्टी इस देश के मानस का हिस्सा बन चुकी है, इसको समझिए आप।
नहीं, पर हमें तो 2024 में लोकसभा चुनाव में बोला गया कि मोदी वेव इज ओवर. अब दो उनतीस में congress की या फिर मिलीजुली सरकार आएगी।
अच्छा देखिए, मैं इस पे बार बार कहता हूं, उस वक्त भी कह रहा था, मैं कह रहा था कि भारतीय जनता पार्टी यूपी में सत्तर जीतेगी, लेकिन साथ में मैं बीस पच्चीस सीटें ये भी बता रहा था जो इनकी अपनी लोकल प्रॉब्लम थी, टिकट डिस्ट्रीब्यूशन की प्रॉब्लम है, जो दूसरी तरह। और एक चीज ये, भाजपा जब ज्यादा जाति जाति चिल्लाएगी ना तो वो पिटेगी, जाति congress को फायदा करेगी, जाति रीजनल पार्टी। आपको हिंदू हिंदुत्व राजनीति, हिंदुत्व और डेवलपमेंट राजनीति, उसी पर टिकना।
बटेंगे तो कटेंगे,
हाँ, उसको अगर राजनीतिक भाषा में कहें तो बिल्कुल बटेंगे, बटेंगे तो कटेंगे, खत्म होंगे।
क्योंकि
और हरियाणा ने फिर से दिखाया कि भाजपा की जो राजनीति है उसके साथ जो लोग खड़े हैं वो बिल्कुल उसके साथ खड़े हुए हैं, बस उन्हें थोड़ा कभी कभी निराशा होती है, नाराजगी हो जाती है, उसको अगर bjp ठीक कर लेगी। और नरेंद्र मोदी फिनोमिना अभी लंबा चलने वाला है। आप जब अभी वॉल पर बता रही थी कि सैंतालीस दो हज़ार चौदह में लहर थी, तो ये वाली तो फिर क्या है,
ना समझ में ही नहीं आ रहा। दस साल की एंटी इनकम्बेंसी, उस वक्त आप सैंतालीस लेके आए और अभी 48 या फिर 50।
मतलब ये तो भयानक वाली लहर है ना, सुनामी टाइप की बोलना चाहिए। अगर
जम्मू कश्मीर में बशीर साहब, वहां पर भी भारतीय जनता पार्टी, और मैं साथ में जम्मू कश्मीर कहूंगी क्योंकि कई लोग जो हैं वो कह रहे हैं सिर्फ जम्मू की बात अलग कीजिए, कश्मीर की नहीं। जम्मू कश्मीर साथ में अगर हम बात करें तो वोट शेयर आज bjp का सबसे ज्यादा, एनसी से भी ज्यादा वोट शेयर दो प्रतिशत bjp का है, उनकी ओवरऑल सीटें भी बढ़ी हैं।
बढ़ गया।
कैसे?
उसमें कश्मीर घाटी का बिलखुसूस अगर वहाँ से कोई सीट इनको ना मिली वो दूसरी बात है, लेकिन मैंने पार्लियामेंट इलेक्शन में भी किसी से कहा था कि इन्होंने गलत किया, इनको कश्मीर से कंटेस्ट करना चाहिए था ताकि इनको ये पता चले कि जो पाँच साल से इन्होंने कुछ लोगों को पाल के रखा है वो कितना इनके लिए वोट शेयर कैप्चर कर सकते हैं, कंसोलिडेट कर सकते हैं। इस वक्त आप देख सकते हैं कि शोपियां में पहले एक चरण में उनका कैंडिडेट आगे चल रहा था, इसी तरह गुरेज में जा, जा रहा था, इसी तरह दूसरी तीसरी कॉन्स्टिट्यूंसी में जा रहा था।
हम्म
इनका वोट शेयर कश्मीर वैली में किसी न किसी तरीके से बढ़ चुका है।
bjp का वोट शेयर कश्मीर में बढ़ा है।
bjp का वोट शेयर कश्मीर में बढ़ चुका है। आप देख लीजिएगा कहीं पे पाँच हज़ार इनका कैंडिडेट ले रहा है, कहीं पे छः हज़ार ले रहा है, कहीं पे तीन हज़ार ले रहा है। बिजबिहारा वाले ने तीन हज़ार ले लिए, शोपियां वाले ने पाँच हज़ार से ज़्यादा ले लिया, लाल चौक वाले ने कुछ ले लिए, वो भी पहले लीड कर रहा था, अल्ताफ से ज़्यादा भी कभी ले रहा ले रहा था अल्ताफ बुखारी से।
लाल चौक वाले ने ले लिए, बिल्कुल।
मतलब इनका वोट कहीं ना कहीं कश्मीर वैली में भी बढ़ चुका है। That said, Jammu में कौन से फैक्टर्स हैं जो काम कर गए इस वक्त?
हम्म
ऑनेस्टली मुझे नहीं लग रहा है कि ये जो हम कहते हैं मोदी मैनिया वगैरह वो वो वो, वो, वो उसकी बात नहीं है। इस वक्त जो फैक्टर्स हैं वो एक तो ये कि आ, सीट एडिशन कहाँ से हो रहा है, एक जो वेस्ट पाकिस्तानी रिफ्यूजीज के लिए जो आ, उनको प्राविधान मिला तो उसकी वजह से जो वोटिंग राइट मिला वो एक्सक्लूसिवली एक पॉकेट है, एक कॉन्स्टिट्यूंसी है, वहाँ से इनको सीट मिल गई। दूसरा जो वाल्मीकि कॉन्स्टिट्यूंसी ये ये कम्युनिटी है उनको जो राइट्स मिले वो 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 यस जो
हम्म। सारी सारी दलित सीटें जो हैं जम्मू कश्मीर में सब की सब भाजपा के खाते में गई हैं।
तो वो इनके खाते में गई। आ, इसी तरीके से पुंछ राजौरी में कई एक सीटें हैं जो इनके खाते में गई जो पहले अनएक्सपेक्टेड था।
ठीक है,
तो
तो सारे फैक्टर्स का हम अलग अलग से विश्लेषण करेंगे।
पच्चीस से उनतीस पच्चीस से उनतीस गए हैं, इसका मतलब है कि इनने बेहतर बेहतर।
पर सुरेंद्र, हाँ, हम्म, चार सीटों की बढ़त हुई है जम्मू कश्मीर में भारतीय जनता पार्टी को। सुरेंद्र राजपूत जी प्रवक्ता congress के हमारे साथ जुड़ गए हैं। क्या ये प्रो इंकंबेंसी है? सरकार बन रही है हरियाणा में, वोट शेयर सबसे ज्यादा जम्मू कश्मीर में और सीटें भी चार बढ़ गई है भारतीय जनता पार्टी की। कैसे सुरेंद्र राजपूत जी?
देखिए पदमजा जी, आपका अपना एक विश्लेषण है, उस विश्लेषण का पूरा सम्मान, लेकिन जम्मू कश्मीर का रिजल्ट में हिंदुस्तान जीता है, लोकतंत्र जीता है और हमारी वहाँ सरकार बन रही है। जम्मू में आप किसी भी तरीके से इन नतीजों को कैसे भी आप वो कर सकते हैं, लेकिन इस चीज़ से तो आप नहीं वो कर सकते, इनकार नहीं कर सकते हैं कि जम्मू कश्मीर में नेशनल कॉन्फ्रेंस और congress पार्टी की क्लियर कट एक सामान्य बहुमत की सरकार बन रही है। अब वहाँ के इलेक्शंस को अगर आप ये कहें कि नहीं जम्मू में इनका वोट जी जम्मू में इनका वोट बढ़ गया है, कश्मीर में थोड़ा वोट बढ़ा है, तीन हज़ार बढ़ा है, पाँच हज़ार बढ़ा है, वो किस कारण से बढ़ा है, इसके विश्लेषण में आप बाद में भी चल हम लोग जा सकते हैं कि वैली में ग्यारह साल बाद इलेक्शन हो रहा है और जिस तरीके से जो परिस्थितियां वहां पर क्रिएट की आ, सारे लोगों ने आ, उन सारे परिस्थितियों का जो भी रहा हो, लेकिन आखिरी में आकर के जम्मू कश्मीर में हमारे इंडिया गठबंधन की सरकार बनी है, उसके लिए लोकतंत्र को भी बधाई और जम्मू कश्मीर की जनता को भी बधाई।
बधाई आपको। हम्म, पर अगर मैं थोड़ा सा डेटा दे दूं सर, जम्मू कश्मीर में यहाँ बशीर असद साहब हैं जम्मू कश्मीर से, वो आपसे कुछ सवाल पूछना चाहते हैं।
हरियाणा के रिजल्ट हमारे लिए अप्रत्याशित और हम
थोड़ा सा मैं डेटा देना चाहती हूं कि अगर स्ट्राइक रेट की बात करें तो यहां पर इक्यावन सीटों पर नेशनल कॉन्फ्रेंस लड़ी थी और वो इकतालीस में जीती है, इकतालीस में जीती है, जबकि congress बत्तीस सीटों पर कुल मिलाकर के लड़ी थी और वो सिंगल डिजिट ही जीत पाई है।
जी जी प्लीज प्लीज
तो स्ट्राइक रेट अगर ओवरऑल बात करें तो जम्मू कश्मीर में आपका कम हुआ है, नेशनल कॉन्फ्रेंस को जबरदस्त बढ़त मिली है, पर आपका स्ट्राइक रेट कम हुआ है सर।
हाँ, मैं हम देखिए फिर से ये हमारा और नेशनल कॉन्फ्रेंस के बीच का मामला है। प्री पोल अलायंस था हमारा, हमारे प्री पोल अलायंस में हम जम्मू में हमने ज़्यादा लड़ी, जम्मू में भारतीय जनता पार्टी तमाम कतिपय कारणों की वजह से आगे रही, हमारा स्ट्राइक रेट कम रहा, ये तो अपने आप में सच है, इसमें कौन सी ये कोई रॉकेट साइंस थोड़े है। हाँ, हम तो as a pre poll alliance लड़े ना, हमने एक रणनीति के तहत ज्यादा सीटें नेशनल कॉन्फ्रेंस को घाटी में लड़ने के लिए दी जहां भाजपा का कोई आधार नहीं, जहां पर पीडीपी पूरी तरीके से वाइप आउट, जहां पर जहां पर इंजीनियर रशीद को यह कहा बताया गया कि भारतीय जनता पार्टी की बी टीम है, सी टीम है, डी टीम है, हम बिल्कुल हम इस बात को नहीं कहते हैं या नहीं है, वो बात की बात है, चुनाव हो चुके हैं, लेकिन हमारी अपनी रणनीति थी, उस रणनीति में भारतीय जनता पार्टी फंसी, जहां भारतीय जनता पार्टी सत्ताईस सीटों पर वैली में चुनाव भी नहीं लड़ी।
ठीक है,
तो हम आपको एक बात बताएं कि यहां पर congress और नेशनल कॉन्फ्रेंस को आप अगर अलग-अलग करके देख रहे हैं तो ये आपका विचार हो सकता है, ये congress को डिमीन करने का विचार जरूर हो सकता है, लेकिन ये बात अपने आप में बिल्कुल कतई गलत है, चूंकि हम एज ए गठबंधन चुनाव लड़े।
नहीं नहीं सर, डिमीन नहीं है, मैं तो सिर्फ आंकड़े बता रही हूं। और स्ट्राइक रेट आपका कम है ये तो आप भी मान रहे हैं, मैं कोई डिमीन नहीं कर रही हूं, आंकड़े जो बता रही
नहीं नहीं, सवाल सवाल पद्मजा पद्मजा सवाल ये है कि जम्मू कश्मीर में election essentially BJP, prime minister Modi और 2019 के इवेंट्स जो हैं उनके इर्द गिर्द लड़ा गया।
हूं।
वो congress था, नेशनल कॉन्फ्रेंस था, पीडीपी थी और कोई जमात थी उसके अगेंस्ट, और bjp उसके संबंध में।
हम्म
अब इशू ये है कि इन इवेंट्स के अगेंस्ट इलेक्शन लड़ने के बावजूद और प्रॉक्सीज को बुरी तरह हार दिलाने के बावजूद कश्मीर वैली में अनएम्बिगुअस पॉलिटिक्स जो है उसका कहीं ना कहीं लग रहा है कि आगाज हो चुका है।
आपका सवाल क्या है?
मतलब इशू ये है कि bjp के खिलाफ इलेक्शन होते हुए bjp कुछ एक पॉकेट्स में वोट ले रही है कश्मीर रीजन में, जबकि प्रॉक्सीज जबकि प्रॉक्सीज खत्म हो चुकी हैं, जबकि bjp के A team, B team, C team वगैरह सारी ना वो उनको वाइप आउट हो, होना पड़ा, बल्कि उनके साथ अगर किसी ने पुराने ज़माने में संबंध जोड़े थे वो भी खत्म हो गया,
ये बशीर साहब का एनालिसिस है। हम्म
वो भी खत्म हो
जैसे पीडीपी। लेकिन bjp को खुद 4000 5000 कश्मीर वैली में 4000 5000 को आप ज़्यादा कम मत समझिएगा सर,
बिल्कुल इसको नहीं नहीं, बहुत बड़ा
सुरेंद्र जी
ये कश्मीर वैली है, वहाँ कभी किसी किसी वक्त वहाँ 2000
चेंज है। मैं जो बशीर भाई
मैं, मैं, हाँ, ब,
2000 कुल किसी के असेंबली सेगमेंट में वोट पड़ता था और उसके आधार पे
ठीक है, उनको उनको जवाब देने दीजिए। सुरेंद्र जी
ब, बशीर साहब, आपकी सारी बातें सर आंखों पर। हम लोग लोकतंत्र की विजय का पर्व मनाते हैं और हम लोग भारतीय जनता पार्टी की तरीके से और, और लोगों की तरीके से नहीं है जो congress मुक्त भारत का सपना देखती है। हम तो चाहते हैं कि भारतीय जनता पार्टी पूरी वैली में नहीं पूरे देश में चुनाव लड़े और अच्छे तरीके से चुनाव लड़े। और रही बात 2000 वोट मिलना या 4000 वोट मिलना, ये अच्छे लोकतंत्र की निशानी है, इसमें बुरी बात क्या है?
एग्जैक्टली वही।
सच बात यह है कि अगर उन्होंने 4000 लोगों को कन्विंस किया है तो ये उनके लिए मुबारकबाद की बात है, क्योंकि जम्मू कश्मीर का रीजन और देश के चुनावों से अलग है। हम बहुदलीय लोकतंत्र चाहते हैं, लेकिन हम तो पूछना इसके साथ साथ यह भी चाहते हैं कि जहां पे इन्होंने 2000 और 4000 वोट लिए हैं, क्या इनको 29 और जगहों पर खुद चुनाव नहीं लड़ना चाहिए था? क्यों नहीं हिम्मत कर पाए? क्या लोकसभा में वैली की सीटें इन्होंने छोड़ी क्यों?
ठीक है, बिल्कुल सुधांशु जी आएंगे। और ये तो शायद सभी लोग एकमत हैं इस पे कि bjp को और आगे बढ़कर के लड़ना चाहिए था, छोड़ना नहीं चाहिए था।
क्योंकि वहां पर
हर्षवर्धन जी, आप कुछ बोलना चाहते थे?
नहीं, देखिए पद्मजा जी, मुझे लगता है कि ये तो ऐसी बात हो गई कि हमें सब कुछ पता है। जो मुस्लिम बहुल सीटें देश के दूसरे हिस्सों में क्या भाजपा वहां कैसा प्रदर्शन करती है? मुसलमान की प्रायोरिटी में भारतीय जनता पार्टी कहाँ है ये सबको पता है। और कश्मीर की अगर बात करें, एक तो जम्मू कश्मीर पूरा एक राज्य है, अलग अलग बांट कर मैं नहीं देखता हूं। अब एक जगह मुसलमान ज्यादा है, एक जगह हिंदू ज्यादा है, तो अगर ऐसे कहेंगे तो दोनों तरफ के अपने अपने हित अहित कुछ होंगे। लेकिन अगर congress पार्टी न जम्मू न कश्मीर, इसको सुनिए ध्यान से, न जम्मू न कश्मीर कहीं नहीं है, तो फिर क्या है भैया, कौन सी राजनीति कर रहे हो, कहां था वो? और जिस कश्मीर में जाकर आप गए, उमर अब्दुल्ला ने कहा राहुल जी जरा जम्मू में जाकर प्रचार कर लीजिए, कुछ आपको वोट मिल जाते। प्रियंका जी राहुल जी वहां जाके स्नोबॉल खेल रहे थे, तो वहां तो माहौल ठीक हो ही गया ना। और लाल चौक पे एजाज अहमद राठर भारतीय जनता पार्टी के 3000 वोट पाते हैं, तीन हजार तैंतीस सौ से अधिक, तो वहां जीत, हाँ डीडीसी हैं अभी वो, वहां जीतने वाला जो नेशनल कॉन्फ्रेंस का उसको 16,000 वोट ही मिले हैं।
वो डीडीसी लड़े हुए हैं पहले,
तो जरा ये भी समझिए। और जिस श्रीनगर सीट पर फारूक अब्दुल्ला 13% कुल वोटिंग होती थी, साढ़े तीन चार प्रतिशत पाके वो जीत जाते थे। तो आप, आप जो चुनाव हुआ ये 370 हटने के बाद इसको मोदी को क्रेडिट दीजिए। और देश का एक इंटीग्रेशन जो कहते हैं वो हुआ है जम्मू कश्मीर के लोगों के साथ।
ठीक है।
आप समझिए, थोड़ा समय लगेगा, उनको भड़काया जाता है, 370 से आपको ये मिलता था वो मिलता था, शायद उसका असर होगा।
सुरेंद्र जी, एक सेकंड, सुरेंद्र जी को इसका जवाब देंगे, तब मैं जाकर के थोड़े कुछ आंकड़े दिखा दूं इस बीच, हरियाणा की फिर बात करेंगे। सुरेंद्र जी, ये आ, ये आर्ग्यूमेंट दिया जा रहा है कि एक तरफ एक पार्टी का फुटप्रिंट बढ़ रहा है, दूसरी पार्टी का फुटप्रिंट धीरे धीरे करके घट रहा है, जम्मू कश्मीर जैसे राज्य में भी, जैसे यूनियन टेरिटरी में भी।
देखिए, हर्षवर्धन जी की विचारधारा को सब लोग जानते हैं, सब लोग समझते हैं, इसलिए बहुत ज़्यादा इनको कहने की आवश्यकता नहीं है कि आप लोगों का काम हिंदू मुसलमान के बगैर चलता ही नहीं है। हम तो एक बात कहते हैं हर्षवर्धन जी, याद रखिए इस बात को, इस देश में जितनी आवश्यकता हिंदुओं की है उतनी आवश्यकता मुसलमानों की भी है। जब तक आप ये बात नहीं समझेंगे, जब तक आप सांप्रदायिकता की राजनीति करते रहेंगे, आप लोगों के क्या नाम उस पर तो शासन कर सकते हैं शरीर पर, लेकिन दिलों पर शासन नहीं कर पाएंगे। आज अगर 3000 वोट आपको मिले हैं जिसको आप सेलिब्रेट कर रहे हैं, और दूसरी तरफ आप ये भी कह रहे हैं, आपकी बातों में कॉन्ट्राडिक्शन है कि दुनिया जानती है कि कश्मीर में मुसलमान है और दुनिया जानती है कि आप मुस्लिम बाहुल्य, इसी मुस्लिम बाहुल्य रामपुर की सीट पर जहां 55% मुसलमान थे हर्षवर्धन जी, वहां लोकसभा का भी इलेक्शन आपने जीता है और 60% मुसलमान थे उसी विधानसभा की सीट पर, वहां पर भी भारतीय जनता पार्टी ने जीता है। तो आप क्या कहना चाहते हैं कि वो सीटें आप लोगों ने बेईमानी से जीती, पोल रिगिंग करके जीती?
हर्षवर्धन जी,
आप किस तरीके की भाषा का इस्तेमाल कर रहे हैं? देश में डिसाइसिव भाषा का इस्तेमाल मत कीजिए, डिवीजन की भाषा का इस्तेमाल मत कीजिए, इस देश को एक रखने में काम करिए। जम्मू कश्मीर में लोकतंत्र की विजय हुई है, नरेंद्र मोदी जी को तो हार हुई है वहां।
और हरियाणा में भी लोकतंत्र की विजय।
सुरेंद्र भाई, यही तो मैं कह रहा हूं ना कि लोकतंत्र की विजय हुई है। आप हिंदू मुसलमान करके देखते हैं ना, वरना नेशनल कॉन्फ्रेंस के चक्कर में पड़ के आप वहां थोड़ा और लड़ते।
अरे मैं नहीं, मैं नहीं कर रहा हूं सर, आप कर रहे हैं, आप कर रहे हैं।
कश्मीर में भाजपा को छोड़िए ना, आपकी हिम्मत नहीं पड़ी, आप congress पार्टी की हिम्मत नहीं पड़ी। चलिए भाजपा का तो समझ में आता है, ये मैं नेता थोड़ी ना हूं कि छिपा के बात करूंगा।
आप, आपके, आपके
ये सच है कि मुस्लिम बहुल कॉन्स्टिट्यूएंसी चाहे नूह की हो, चाहे कश्मीर की हो, चाहे कैराना की हो, भाजपा के लिए मुश्किल होती है।
क्यों समझ में आता है आपको? भाई, भाई आपने
इसमें कौन सी छिपाने वाली बात है?
बात करते कहां होती है, कहां होती है? रामपुर नहीं जीते आप, लोकसभा भी और राज्य क्या नाम विधानसभा भी नहीं जीते।
हाँ जीते ना, यही तो मैं कह रहा हूं, कोशिश की उन्होंने, वो जीते, हो सकता है कल को कश्मीर भी जीतेंगे।
हिंदू मुसलमान करके नहीं मिलेगा आपको कुछ।
यही तो मैं कह रहा हूं, इतनी देर से कि तीन चार हजार वोट कम नहीं है।
आप एक चीज समझ लीजिए, ये जो कहते हैं ना अ-, अट-, अटल जी ने, अटल जी ने कहा था, अटल जी ने कहा था हर्षवर्धन भाई कि चिंगारी का खेल बुरा होता है।
ठीक है,
उसी नूह में आपने भी मुसलमान कैंडिडेट लड़ाया है और अच्छे खासे वोट मिले हैं उसको। शर्म नहीं आती आप लोगों को हिंदू मुसलमान आज भी बैठ करके कर रहे हैं, लोकतंत्र के पर्व में कर रहे हैं।
आप आप ही कर रहे हैं वही।
क्यों? क्योंकि आपको लाभ होने की स्थिति।
अच्छा ठीक है,
ठीक है, क्योंकि नूह की बात हुई है।
नहीं नहीं, हम नहीं कर रहे हैं, आप, हम तो लोकतंत्र की बधाई दे रहे हैं।
ठीक है
आप नरेंद्र, नरेंद्र मोदी जी को आप क्या नाम ऊपर उठा, नरेंद्र मोदी जी का सूर्यास्त हो चुका है।
पद्मजा,
आप ही लोग लगातार टीवी चैनल्स पर कहते थे जेपी नड्डा वर्सेस rahul gandhi
सर,
ठीक है सर, निन्यानवे बगैर सूर्योदय होता है तो हम क्या कर सकते हैं?
या उनकी लड़ाई है। कहां से आप अब नरेंद्र मोदी जी को ले आए? क्यों?
सर दोनों जगह में वैसे तो वोट शेयर बढ़ा है,
हरियाणा हार के सूर्योदय हो रहा है आपका,
नहीं
सीटें भी बढ़ी
तो congress दिल
नहीं, आप
हैं,
बहलाने को
अपने, आप,
पर ठीक है,
गालिब ख्याल अच्छा है।
आप अपने, आप अपनी, आप अपनी संघ की विचारधारा आपको मुबारक, लेकिन देश को मत बांटिए।
ठीक है, क्योंकि अभी नूह का, ठीक है, नूह का जिक्र हुआ है, ठीक है, नूह का जिक्र हुआ है जी, बिल्कुल विशुद्ध हम यहाँ पे चुनावी विश्लेषण कर रहे हैं सिर्फ आंकड़ों की बिना पर।
जम्मू कश्मीर के नाम पर देश को मत बांटिए, हिंदू मुसलमान के नाम पर देश को मत बांटिए।
पहले भी हमने क्यों पूछा कि एंटी इनकम्बेंसी है, क्योंकि हमने आंकड़ों से आपको बताया कि वोट शेयर बढ़ा है, सीट शेयर बढ़ा है, किस पार्टी का कैसा प्रदर्शन है। अब हरियाणा की बात करते हैं। हरियाणा में जो नतीजे आए हैं, पार्थ मेरे साथ जुड़ गए हैं हमारे सेफोलॉजिस्ट, और बहुत बहुत ही दिलचस्प ये पूरा मैप से आपको समझाएंगे क्या कहा गया था। नारा था इस बार हरियाणा में, किसान जवान पहलवान सब bjp के खिलाफ, लोकसभा में हाफ, विधानसभा में साफ। हुआ ठीक उलट। ये किसान पहलवान जवान का नारा क्या काम नहीं किया? आइए हम जो रूरल सीट्स हैं उनको देख करके समझने की कोशिश करते हैं, रूरल सीट्स ने किनको वोट डाला। पार्थ।
करेक्ट। तो देखिए हम लोगों ने क्या किया, जो कितना सीट्स है जहां पर रूरल पॉपुलेशन मोर देन 60% है उसको हम लोगों ने फिल्टर आउट कर लिया।
हम्म
तो देखिए ये मैं दिखाने का ये 62 सीट्स है हरियाणा में जहां पर रूरल पॉपुलेशन ग्रेटर देन 60% है।
हम्म
60
यानी कि अगर 60% से ज्यादा रूरल पॉपुलेशन है, बड़ी संख्या इनमें किसानों की भी होगी, तो किसान आंदोलन का सीधा असर इन पर पड़ेगा।
किसानों की होगी, खेत, खेती, खेती है, खेती होगा, ठीक है।
हम्म
अभी देख लीजिए ये 62 सीट्स में सीट टैली क्या बोलता है, कौन कितना सीट जीता। अब देखिए अभी का जो रुझान है इसमें देखिए bjp 31 सीट्स में 2024 में लीडिंग और जीत चुका है,
यानी कि जो कुल सीटें हैं हरियाणा में जहां पर बहुत ज्यादा पॉपुलेशन होगी किसानों की, उनमें से आधी सीटें bjp जीती है।
bjp जीत चुके हैं, congress 28।
तो किसान आंदोलन का क्या असर हुआ?
नहीं देखिए अब देखिए उतना असर दिखाई नहीं दिया। अभी देखिए उसका बहुत क्या रीजन हो सकता है, वो, वो सेकेंडरी है, बट रूरल एरिया में जहां पर congress एक्सपेक्ट कर रहा था जो बहुत अच्छा कुछ करेंगे, वो congress से bjp आगे निकल गया, ठीक है।
हम्म हम्म कैसे सुरेंद्र जी ये आंकड़े बता रहे हैं। और एक बहुत ही और दिलचस्प सीट मैं मेंशन करूंगी, पेहोवा, कुरुक्षेत्र की वो सीट है, अगर आप वो वहां पर दिखा सके हमें। पेहोवा की जो सीट है वहां पर गुरनाम चढूनी जो कि एक बड़े किसान नेता है, उन्होंने खुद अपनी पार्टी बनाई, संयुक्त संघर्ष पार्टी, पांचवी पायदान पे सुरेंद्र जी वो रहे। आपकी पार्टी जीती है पेहोवा से, पर जो किसान आंदोलन का एक प्रमुख चेहरा थे उनका डिपॉजिट जब्त हो गया। किसान पहलवान जवान का नारा क्यों काम नहीं किया हरियाणा में?
किसान, पहलवान और जवान तीनों का नारा काम किया है पद्मजा जी। हम बड़ी विनम्रता पूर्वक आपके चैनल पर और बड़े स्ट्रांग स्टेटमेंट में इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया और भारतीय जनता पार्टी की सरकार के सामने हरियाणा के चुनाव के नतीजे को अस्वीकार करते हैं और इसके जितने भी प्रूफ हैं हमारे पास, एक से दो दिन में हम इलेक्शन कमीशन के सामने रखेंगे।
सर हम्म
तीन से चार जो बिल्कुल रूरल बेल्ट वाले जिले हैं, जिस तरीके से वहां पर इलेक्शन कमीशन या ईवीएम मशीनों में और या फिर वहां पर लोकल जिस तरीके से जो धांधलियां की गई हैं, उसके समस्त प्रमाणों के साथ हम आएंगे और हम इस नतीजे को आज अस्वीकार कर रहे हैं।
हम्म हम्म
ये श्री जयराम रमेश जी ने और पवन खेड़ा जी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके भी कहा है। तो ये बात तो अपने आप में खत्म।
ठीक है,
दूसरी बात, अभी आपने इकतीस और बासठ की बात करी, तो जो हम, अगर आप ये कहती हैं कि साहब इकतीस सीटें जीत करके किसान आंदोलन, पहलवान आंदोलन या जवान अग्निवीर का मुद्दा खत्म हो गया है, तो ये आपकी और आपके सेफोलॉजिस्ट की नाअहली हो सकती है, लेकिन ये सच नहीं है, क्योंकि इकतीस जगहों पर भी हम नंबर दो पर रहे और कितनी परसेंटेज से नंबर दो पर रहे आज भी आपको समझ में आ जाएगा।
नहीं नहीं सर, अगर
दूसरी बात, अट्ठाईस सीटें हमने जीती, वहां भाजपा नंबर दो पर रही, तो दोनों जगहों पर ये मुद्दे खत्म नहीं, चुनाव की हार और चुनाव की जीत से मुद्दे नहीं खत्म होते।
ठीक है,
हां, यहीं पर अस्सी परसेंट वोट भाजपा को मिले होते और बीस परसेंट वोट कांग्रेस को मिले होते, तब हम मान लेते कि ये मुद्दा खत्म है।
ठीक, मुद्दे बिल्कुल मुद्दा कतई खत्म नहीं हो सकता, आंदोलन भी जारी रहेगा।
जिस तंत्र की वजह से आप भारतीय जनता पार्टी को जीता हुआ दिखा रहे हैं,
मेरा सवाल यह था सर कि उसका असर नहीं पड़ा, पर आप कह रहे हैं, पर आप कह रहे हैं कि हम पूरे रिजल्ट को ही अस्वीकार करते हैं, तो फिर आगे चर्चा ही क्या करें।
नहीं नहीं, जिस जिस तंत्र की, जिस तंत्र, जी
सुधांशु जी, ये नतीजा ही स्वीकार नहीं है और वो प्रूफ देंगे दो दिन में आपको।
हम हम
जयराम रमेश जी ने बोला है कुछ ही घंटे पहले हमसे बात करते हुए, तंत्र का इस्तेमाल करके हमसे जीत छीनी गई है।
देखिए, सवेरे नौ बजे तक पवन खेड़ा जी जलेबी प्रधानमंत्री जी को भिजवा रहे थे। अब इनके हिसाब से वो जो तथाकथित ईवीएम से छेड़छाड़ हुई, तो ईवीएम तो पैक हो गई थी और आपके लोगों के सामने भी थी, तो तब तक नजर नहीं आया था। अब जैसे ईवीएम खुली तो नजर आने लगा गजब का ईवीएम का आपका काम करता है। वो कश्मीर में अच्छा काम करती है, पंजाब में अच्छा काम करती है, हिमाचल में अच्छा काम करती है, हरियाणा में गड़बड़ हो जाती है, फिर उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश में गड़बड़ हो जाती है, और राजस्थान में 2018 में सही काम करती है और 2023 में गड़बड़ हो जाती है, मध्य प्रदेश में 2018 में सही काम करती है, 2023 में गड़बड़ हो जाती है, फिर बिहार में सही काम करती है, बंगाल में तो कमाल कर देती है, फिर क्या बताएं असम में गड़बड़ हो जाती है, फिर तेलंगाना में अच्छा काम करती है, फिर महाराष्ट्र में गड़बड़ हो जाती है, फिर कर्नाटक में अच्छा काम करती है, तमिलनाडु में अच्छा काम करती है, केरल में अच्छा काम करती है। मतलब ये जो जनता को आपने क्या समझ रखा है, वो जो संज्ञा दी जाती थी rahul gandhi जी को, जिसका प्रयोग उचित नहीं माना जाता है, वो समझ रखा है क्या जनता को? आपने क्या समझ रखा है? मुझे लगता है ईमानदारी से जो चीज है उसे स्वीकार करना चाहिए। और मैं कहूंगा पहलवान आंदोलन और उसके ऊपर चुनाव समाप्त हो गए, आरोप प्रत्यारोप का विषय छोड़ना चाहिए। देश की जनता को एक गंभीरता से समझना चाहिए। ये मुद्दे को आधार बनाकर जो आंदोलन खड़े किए जाते हैं जिनमें कोई विचारधारा नहीं होती है, जो कहते हैं कि हम गैर राजनीतिक आंदोलन है, उन सब का लक्ष्य सिर्फ सत्ता प्राप्ति होता है। ये केजरीवाल जी भी उसी आंदोलन से निकले थे कि गैर राजनीतिक हूं। वीपी सिंह आए थे कि हम भ्रष्टाचार हटाने के लिए आए हैं। आज ये पहलवानों का आंदोलन था और इसमें क्या होता, अंततः एक तगड़ा खिलाड़ी उसमें से निकलता है जो बाकी सबको टंगड़ी मारकर खुद सत्ता में जाकर स्थापित हो जाता है, जो केजरीवाल जी ने किया था। आज मैं कहना चाहूंगा, बधाई देना चाहूंगा विनेश फोगाट जी ने कि वो पहले खेल की अच्छी खिलाड़ी थे, अब राजनीति की चतुर खिलाड़ी नहीं। साक्षी मलिक वगैरह ने तो बोल दिया ना कि भाई इससे तो आंदोलनों की विश्वसनीयता वो हो जाती, पहले को गैर राजनीतिक आंदोलन है, फिर राजनीतिक पार्टी का समर्थन और फिर सीधे राजनीतिक पार्टी के अखाड़े में। तो इसमें आंदोलन एक पक्ष है, जनता को ध्यान रखना चाहिए कि ये जितने मुद्दे उठाए जाते हैं, अब आपने देखा किसान आंदोलन का था गैर राजनीतिक है, पंजाब में भी सबसे बड़े किसान नेता चुनाव लड़ लिए थे, जमानत जब्त हो गई थी।
ठीक है,
हरियाणा में जमानत जब्त हो गई। उत्तर प्रदेश में जो सबसे बड़े किसान नेता बनते थे उनके खुद के बूथ पर उनके समर्थक से ज्यादा वोट भाजपा को मिले, इंपॉर्टेंट नहीं था। उनकी पंचायत में जितने लोग बैठे रहते थे उतने गांव में उतने वोट नहीं मिले उनके उनके समर्थक कैंडिडेट को। इसलिए मैं कहना चाहता हूं एक फूड फॉर थॉट है देश के लिए कि ये जितने भी ये तथाकथित आंदोलन खड़े होते हैं, इनका असली मंतव्य भावनाएं भड़काकर सत्ता प्राप्त करना और उन लोगों की भावनाओं का दोहन करना होता है जो ईमानदारी से उनके साथ आके खड़े हो जाते हैं कि यह गैर राजनीतिक मुद्दा है।
जीत हार ही ये फैसला करता है कि किसी आंदोलन का कितना रेलेवेंस है या लोगों ने उसको कितना स्वीकार किया है। तो सच बात है कि विनेश फोगट तो जीती हैं और अच्छे मार्जिन से जीती हैं, 6000 के मार्जिन से विनेश फोगट जीती है एक ऐसी सीट में। अगर आप जरा सा ये जुलाना का जो रिजल्ट है उसको हमें समझा सके पार्थ।
ये देखिए, जुलाना में विनेश फोगाट जी को मिला है forty six, almost forty seven percent vote share, ठीक है, ये डिक्लेयर्ड उनका मिला है।
हाँ, लगभग आधे वोट उनको मिले हैं।
और योगेश कुमार भी बहुत क्लोज आया था, 42.5, तो हाँ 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 हाँ, तो 42.5 और 47।
हम्म, ओबीसी चेहरा है वो भारतीय जनता पार्टी का, बैरागी समुदाय से आते हैं, आर्मी में रहे हैं, जो उनका स्पोर्ट्स विंग है भारतीय जनता पार्टी का उसके चीफ रहे हैं, यूथ फेस रहे हैं। अच्छी लड़ाई थी पर 6000 वोटों से फिर भी विनेश फोगट जीती हैं जुलाना में, तो लोगों ने उनको स्वीकार तो किया है और वो भी 15 साल के बाद यहां पर congress ये सीट जीती है। सुधांशु जी,
हाँ, मैं वही तो बात कह रहा हूं, वो बिल्कुल राजनीति में आई और बेहतरीन नहीं, आंदोलन से तो उसका कोई मतलब नहीं रहा ना।
आंदोलन के लोगों ने तो यह महसूस किया था कि गैर राजनीतिक आंदोलन है, गैर राजनीतिक आंदोलन का पहले राजनीतिक समर्थन, फिर सीधे राजनीति में आना हुआ। यही केजरीवाल जी ने किया था कि गैर राजनीतिक आंदोलन है, अंधा आंदोलन, उसके बाद अपना मौके का फायदा उठाया, खट से राजनीति में आ गए।
ठीक है,
स्वागत है, ये तो राजनीति होती है। इसलिए मैं सिर्फ कहना चाहता हूं, हर नॉन पॉलिटिकल आंदोलन में एक गहरा पॉलिटिकल एंगल होता है। ये उन सारे लोगों को भविष्य में ध्यान रखना चाहिए। सिर्फ मेरी इतनी सी बात थी, ये मैंने तमाम जो बुद्धिमान लोग हैं उनके लिए विचार करने का विषय दिया। और अभी लोकतंत्र की बात चल रही थी तो मैं कहना चाहूंगा, जम्मू कश्मीर में एक दौर था जब लाल चौक के ऊपर नब्बे के दशक में राज्यपाल भी झंडा नहीं फहरा सकते थे। वहां लाल चौक में आज देर रात तक सबने चुनाव प्रचार होते देखा। डल लेक के ऊपर बैठ के कितने ही चैनलों ने अपने कार्यक्रम किए। और इतना ही नहीं, एक दौर था जब मोदी जी युवा नेता के रूप में संयोजक थे डॉक्टर जोशी की तिरंगा यात्रा में, तो उस समय congress सरकार ने 26 जनवरी बानबे कहा था आप नहीं जा सकते बाई रोड, हेलीकॉप्टर से पहुंचाया था वहां, और भारी सुरक्षा के बीच में आप तिरंगा फहरा लीजिए। और यहां rahul gandhi जी की तथाकथित भारत जोड़ो यात्रा जलवाए जलाल से गई थी कश्मीर वैली में, और दोनों भैया बहनों को एक दूसरे पे बर्फ के गोले प्रेमपूर्ण वातावरण में फेंकते हुए देखा था। न पत्थर के गोले दिखते हैं, न पाकिस्तान के झंडे दिखते हैं, न आईएसआईएस के झंडे दिखते हैं, न पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे दिखते हैं।
ठीक है।
किसी पार्टी को कितनी भी सीट मिली हो, कम से कम इसके लिए तो मोदी जी को धन्यवाद सारी पार्टियों को देना।
सुरेंद्र सुरेंद्र राजपूत जी, वही लोकतंत्र है जिसने विनेश फोगट को भी एक विधायक बना दिया है आज, भले से ही आप पूरे नतीजे को स्वीकार ना करें।
देखिए, मैं आपसे फिर से कहता हूं, जब राजनीति की बात सुधांशु जी करते हैं और विनेश फोगाट के ऊपर कहीं कोई आरोप लगाते हैं तो महावीर फोगाट और बबीता फोगाट को भी भूल जाते हैं, योगेश्वर दत्त को भी भूल जाते हैं। आप करें तो रासलीला, बाकी सब करें तो क्या ढीला, ये आप जानते हैं सुधांशु जी। हम आपसे फिर से एक बात कहते हैं, अंक अटल जी कहा करते थे कि चिंगारी का खेल बुरा होता है। याद रखिएगा मेरी इस बात को, हरियाणा में जो आपने तंत्र के साथ में मंत्र को आपने मिलाया है ना, अपनी सारी चीजों को तंत्र मंत्र से लोकतंत्र का जो आपने नुकसान किया है, इसका खामियाजा आगे आने वाले समय में आप भी भुगतेंगे। इसको धमकी नहीं, इसको एक बाकायदा एक चेतावनी के रूप में समझिएगा। मैं आपको बताऊं, चूंकि हम सब एक ही लोकतंत्र के जो है वाहक लोग हैं, पोषक लोग हैं। आप जिस तरीके से आप वहां चुनाव जीत रहे हैं, जिस तरीके से चुनावी आप गड़बड़ियां कर रहे हैं, जिस तरीके से आप सारी चीजों को वहां पर तंत्र के जरिए लगा रहे हैं, इसका खेल बुरा होगा। आने वाले समय में, आज से कल के बीच में ही हम आपको प्रमाण के साथ प्रस्तुत करेंगे कि हरियाणा का चुनाव कहीं ना कहीं रिगिंग किया गया है। और यह बात आसानी से कही जाने वाली नहीं है, इसको हवा में मत उड़ाइए।
ठीक है,
मैं आपको बताता हूं सुधांशु जी, यकीन मानिए आज हम इसके भुक्तभोगी हैं, कल हो सकता है आप भी इसके भुक्तभोगी हो। लोकतंत्र की लड़ाई को लड़ने के लिए, बचाने के लिए सारे दलों को एक साथ रखना होगा।
आज आप जिस तरीके से जो बेईमानी कर रहे हैं या जो रिगिंग कर रहे हैं या जो भी गलत काम जिसके साथ भी कर रहे हैं, उसके प्रमाण भी बहुत जल्दी आपके सामने प्रस्तुत होंगे और कानून के सामने भी प्रस्तुत होंगे।
ठीक है, बहुत गंभीर आरोप है सुधांशु त्रिवेदी जी,
हमें देश के संविधान पर पूरा भरोसा है और आने वाले समय में जी
और और कॉन्फिडेंस से बोल रही है congress ये कि प्रमाण है हमारे पास।
आ, नहीं नहीं, कॉन्फिडेंस तो उनका गजब का था। लोकसभा चुनाव के बाद जो, जो निन्यानवे का खुमार था, वो निन्यानवे की जो मदहोशी थी, उसी मदहोशी ने तो ये काम किया हुआ है। मतलब थर्ड अटेम्प्ट में थर्ड डिजिट टच ना कर पाने के बाद वो जो निन्यानवे का जोश था ना इनके अंदर, वो जो निन्यानवे का खुमार था ना, उसके लिए तो मैं वो कहना चाहूंगा, पुरानी फिल्म का गाना था ना, जिसको देखो वही आज मदहोश है, आज तो मैं दीवाना गजब ढा गया। तो ये ऐसा मदहोश हो गए थे और दीवाने हो गए थे rahul gandhi जी की इनको लगता था। और सुरेंद्र राजपूत जी जो बात कही, मैं बिल्कुल गंभीरता से कहता हूं, सुरेंद्र राजपूत जी, जब तक इस देश के चुनावों में रिगिंग होती थी, जब तक इस देश के चुनावों में बूथ कैप्चरिंग होती थी, जब तक इस देश के चुनावों में वोटर आईडी कार्ड नहीं थे, जब तक इस देश के चुनावों में सीसीटीवी कैमरे नहीं थे, जब तक हर बूथ के ऊपर सेंट्रल पैरामिलिट्री फोर्सेस के जवान नहीं थे, जब तक सब लोगों के हाथों में कैमरे नहीं थे, जब तक मीडिया का कैमरा हर चुनाव में नहीं होता था, आप लगातार जीतते थे महोदय।
हम्म
जब से चुनाव व्यवस्थित और पारदर्शी होने लगे, congress मोहताज हो गई क्लियर मेजॉरिटी पाने की। 1984 के बाद से आज तक क्लियर मेजॉरिटी नहीं मिली और साक्षरता दर कम होती थी, मीडिया स्वतंत्र नहीं होता था, जुडिशरी स्वतंत्र नहीं होती थी।
हम्म जी
साक्षरता दर 50 परसेंट पार की, bjp को आ, सबसे बड़ी पार्टी बनी, साक्षरता दर 60 परसेंट पार की, भाजपा को क्लियर मेजॉरिटी मिला, इंफॉर्मेशन बूम आया, टोटल ट्रांसपेरेंसी भी सामने आया। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं महोदय, ये रिगिंग मतगणना के बाद याद आ रही है, रिगिंग तो मतदान के दौरान होती है मेरे भाई।
हम्म हम्म
सुबह तक जलेबी थी, मतदान शुरू हुआ। मुझे लगता है गंभीरता से विचार करना चाहिए महोदय, ये बच्चों का खेल नहीं है कि मोहल्ले का क्रिकेट है कि एक बच्चा आउट हो गया तो उसने कहा मैं अपने स्टंप लेके चले जाऊंगा, मैं तो इस डिसीजन को नहीं मानता, मैं बल्ला लेके घर चला जाऊंगा, नहीं नहीं नहीं, वो एम्पायर ने गलत डिसीजन दिया था। मुझे लगता है इस प्रकार की बात न करके गंभीरता से आत्मावलोकन करना चाहिए कि किन कारणों से जनता ने आपका साथ नहीं दिया।
सुरेंद्र राजपूत जी, इससे पहले कि आप जवाब दें हर्षवर्धन जी, अभी मेरे को ख्याल आया कितनी अजीब सी बात है कि जम्मू कश्मीर में हमेशा जो भी नेता थे वो बोलते थे कि रिगिंग हो रही है, यहाँ पे चुनाव को जो है तंत्र का इस्तेमाल करके कब्जा कर लिया गया है, गन का इस्तेमाल करके कब्जा कर लिया गया है। आज हम कह रहे हैं लोकतंत्र की जीत हुई है जम्मू कश्मीर में, और हरियाणा का उदाहरण देकर के कह रहे हैं कि यहाँ रिगिंग चल रही है।
पद्मजा जी, हरिशंकर परसाई जी कहा करते थे, आत्मविश्वास होता है धन का, बल का, ज्ञान का, लेकिन सबसे बड़ा और खतरनाक आत्मविश्वास होता है मूर्खता का।
दो चीजें बड़ी साफ है जी,
इस देश को नेताओं की बेईमानी और मूर्खता ने बहुत परेशान किया है। ये कब तक चलेगा भाई? जब मन किया तमाशा हो गया, लोकतंत्र खतरे में आ गया, संविधान खत्म हो गया, आज तो चुनाव ही नहीं हुआ, आज रिगिंग हो गई। कहां गई वो डेढ़ सौ डीएम की लिस्ट जो जयराम रमेश दे रहे थे? अमित शाह ने सुबह सुबह उठ के फोन किया था सबको, उन्होंने कहा था ना कि हम बताएंगे। लोकसभा चुनाव के समय किया गया और 19 भूल गया, 19 का भी मुझे याद है, एग्जिट पोल से लेकर एग्जैक्ट पोल के बीच में ऐसे ढेरों वीडियो फ्लडेड हो गया था सोशल मीडिया पे कि ये देखो ये निकला और वहां ईवीएम खराब करके और उसको फिर रिगिंग कर दी जा रही। बचना चाहिए इससे। देश का लोकतंत्र इस तरह से नेताओं की बार बार बेईमानी भरी बातों से ठगा सा महसूस करता है। लाइन में लग के, कतार में लग के, गर्मी में, सर्दी में, किसी भी समय में जनता जाकर वोट करती है और आप उसको हर बार कह देंगे कि अरे रिगिंग हो गई। भारत में रिगिंग अब नहीं होती है और ये दुनिया स्वीकार करती है, दुनिया भर के लोग स्वीकार करते हैं। भारत के लोगों को अच्छे से पता है कि हमने किसको वोट दिया है, इसीलिए वो भ्रम में नहीं आता, इसीलिए वो बेवजह भड़काने के बावजूद सड़कों पर नहीं आता।
और जम्मू कश्मीर में तो सुरेंद्र राजपूत जी सबसे बड़ी पार्टी थी पीडीपी 2014 में, आज पूरी तरीके से साफ हो गई है, फिर भी वो नहीं कह रही कि यहां कोई रिगिंग हुई है। वो कह रहे हैं हम स्वीकार करते हैं, हम स्वागत करते हैं नतीजों का।
दो चीजें बड़ी साफ है पदमजा, थोड़ा समय दीजिएगा चूंकि मुझे हर्षवर्धन जी और सुधांशु जी की भी बात का जवाब देना और पहले मैं आपकी बात का जवाब दे देता हूं। पहली चीज तो बहुत स्पष्ट जान लीजिए कि भारतीय जनता पार्टी ने जिस जिस का भी साथ लिया या दिया वो खत्म। वहां पर चौदह में पीडीपी का साथ लिया और दिया था, पीडीपी खत्म। हरियाणा में जेजेपी का साथ लिया था, दिया था, ये खत्म। आपका अकाली दल का साथ लिया था, दिया था, वो खत्म। आज की डेट में कई जगहों पर और अन्य दलों का जहां पर भी इन्होंने साथ लिया या दिया, उन सबको या तो तोड़ा या खत्म हो गए। तो एक चीज तो तय है कि भारतीय जनता पार्टी जिस क्षेत्रीय दल को हाथ लगा लगा लेती है वो खत्म। जेजेपी इसका अभी लेटेस्ट उदाहरण है। पहले मैं आपको बताऊं कि सुधांशु जी, क्योंकि आपने बड़ी बात तो भाई संस्कृत में बोलते हैं, बड़ी बड़ी बातें बोलते हैं, हम लोग उस तरीके से नहीं बोल पाते। आपने कहा सीसीटीवी, आपने कहा वोटर आईडी, आपने कहा ईवीएम, तो महोदय इन सारी चीजों को लाने वाली congress और आप ही के लोग और आपके आडवाणी जी इनका विरोध करते थे। तो आप जो भी कहना है आडवाणी जी को कहिए, हमने कभी विरोध नहीं किया। हमने आज भी, हम अगर आप बात कह रहे हैं, हमने चुनाव के दिन वोटिंग का कोई वोट नहीं किया, लेकिन हां अगर तीन जिलों में लगातार ईवीएम मशीनें 99% चार्ज दिखाई देंगी तो, और जहां पर 60 और 70% चार्ज ईवीएम मशीनें दिखाई दे रही हैं, वहां पे 60 से 70% सीटें भारतीय जनता पार्टी नहीं congress जीत रही है। और जहां जहां 99% ईवीएम मशीनें चार्ज दिखाई दे रही हैं, हम ईवीएम मशीन की वोटिंग पर कोई सवाल नहीं उठा रहे, जहां पर यह चार्ज 99% 12-12 घंटे के बाद अगर दिखाई दे रही हैं, तो हमारे सवाल का जवाब देने की जगह आप इन सवालों को अगर मजाक में उड़ाना चाहते हैं तो यह आपकी इच्छा, कानून नहीं उड़ाने देगा आपको मजाक। निश्चित तौर पर जानिए, आप भी फंसेंगे, चुनाव आयोग भी फंसेगा। और एक बात हर्षवर्धन जी ने कही ये तो बात सच है अपने आप में हर्षवर्धन जी, जिस जिस प्रकार के भी मूर्ख हों, सबका आत्मविश्वास सबसे बड़ा होता है, इसमें कहीं कोई दो राय नहीं। वो चाहे नेता मूर्ख हो, चाहे पत्रकार मूर्ख हो, चाहे मुझ जैसा प्रवक्ता हो और चाहे सुधांशु जैसा वो हो, कोई भी हो, वो सारे के सारे जितने महामूर्ख होते हैं उनका आत्मविश्वास सबसे ऊपर होता है। कब तक आप इस तरीके से भारतीय जनता पार्टी को डिफेंड करते रहेंगे? भरोसा रखिए इस बात का कि बहुदलीय लोकतंत्र के लिए मैं फिर से कहता हूं, चिंगारी का खेल बुरा होता है। अगर भारतीय जनता पार्टी कोई गलत काम कर रही है तो उसका आप विरोध करना आपका नैतिक कर्तव्य भी है, दायित्व भी है। उस विरोध पर आइए, खाम खा की वो जिसको कहते हैं कि हर चीज के लिए आप congress पार्टी को, हर चीज के लिए आप विपक्षी दलों को जो आप करा देते हैं ना हर्षवर्धन जी, एक दिन निश् जी जी
ठीक है, छोटा सा सवाल, छोटा सा सवाल सर, फिर तो पीडीपी भी सही होगी ना अगर वो कहेगी हम 28 पर थे, तीन पर आ गए, हमारी सीटें congress एनसी ने चुरा ली रिगिंग करके, कई सीटें थी जो वो जीते हुए थे, अब आप आ गए हैं, एनसी जीत चुकी है, पर वो नहीं कह रहे हैं।
बिल्कुल कह सकते, अगर हाँ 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 अगर अगर वो वो सुनिए सुनिए अगर वो इस इस बात का सवाल करेंगे तो हम पूरी जिम्मेवारी के साथ उनका मजाक नहीं उड़ाएंगे, हम उनको राजनीतिक जवाब देंगे।
ठीक है,
हम ऐसा नहीं, हम उनको आंकड़ों के साथ, तथ्यों के साथ बताएंगे कि बहन जी, बहन जी, भारतीय जनता पार्टी का साथ लेना आपके लिए जहर हो गया।
एक एक लाइन बोल दूं तो।
ठीक
अगर आप भारतीय जनता पार्टी का साथ नहीं लेती तो आपकी यह स्थिति नहीं होती। ये हम उनको बाकायदा पूरी सहजता से समझाएंगे और बताएंगे। हम लोग उनको मूर्ख नहीं कहेंगे।
ठीक है, सुधांशु जी जवाब देंगे।
हरिशंकर प्रसाई का कोट लेकर के, जैसे हर्षवर्धन जी सारे के सारे विपक्षियों को मूर्ख कह रहे हैं।
ठीक है, सुधांशु त्रिवेदी जी।
देखिए, मैं बताना चाहता हूं सुरेंद्र राजपूत जी की बात में थोड़ा क्लैरिफिकेशन कर दूं। महोदय, हमारे साथ जो रहा वो खत्म नहीं हुआ, जिसने हमको छोड़ा वो खत्म हो गए। पीडीपी ने हमारा साथ छोड़ा, क्या हुआ हर्ष? अकाली दल ने हमारा साथ छोड़ा, हमने नहीं छोड़ा था, उसका क्या हर्ष हुआ?
पीडीपी को आपने छोड़ा था, आपने छोड़ा था,
शिवसेना ने हमारा साथ छोड़ा, उसका क्या हर्ष हुआ देख लीजिए। महोदय, हमने हाँ हमने नहीं छोड़ा, हमने किसी को नहीं छोड़ा, हमने शिवसेना हमको छोड़ के गई थी। शिवसेना कहां पहुंच गई?
पीडीपी को आपने छोड़ा, पीडीपी को आपने छोड़ा, शिवसेना के साथ धोखा आपने किया, नीतीश कुमार को आपने छोड़ा।
आज इस लोकसभा चुनाव में वो तीसरे नंबर की पार्टी हो गई, कहां महाविकास अघाड़ी में नंबर वन की पार्टी थी। सर अपने अपने टर्न पे बोलिए, सर अपने अपने टर्न पे बोलिए, प्लीज प्लीज अपने टर्न पे बोलिए। आज जेडीएस हमारे साथ है, 2008 में जेडीएस ने हमको छोड़ा था। सारी हकीकत देख लीजिए उत्तर से दक्षिण तक। हां, मगर congress ने देखिए इस कार्यक्रम में एक बात महत्वपूर्ण आपको ध्यान देनी चाहिए।
पीडीपी पर आइए ना, जेजेपी पर आइए, पीडीपी जेजेपी पर बताइए ना।
हां बिल्कुल आ रहा हूं। इस चुनावों ने एक बड़ा अच्छा संकेत दिया है। सर अपने आप बोल रहे थे, मैंने कोई डिस्टर्ब नहीं किया, इसमें क्या जरूरत है इतना सहज होने की। अब मैं एक और फैक्ट बता देना चाहता हूं।
सर मैंने सिर्फ आपको आपको मैंने सर सिर्फ वो किया, आप
इन्होंने कहा सब congress लाई, सारे दर्शक जाके चेक करें, ईवीएम पे पहला चुनाव।
सर आप अपने अपने टर्न पे बोलिए, क्यों दो ही लोग हैं तो क्या जरूरत है एक दूसरे में बोलने की? आप, आप अपने टर्न पे मेरी बात की धज्जी उड़ा दीजिएगा।
पर सुधांशु जी, सुधांशु जी नहीं, पीडीपी
इन्होंने फैक्ट कहा कि सब कुछ congress लाई। मैं याद दिलाना चाहता हूं, ईवीएम पे देश का पहला चुनाव 2004 में हुआ। 2004 में किसकी सरकार थी? अटल बिहारी वाजपेयी की। आइए साहब, उसके बाद ईवीएम पे जब सवाल उठने शुरू हुए तो वीवीपैट आया। वीवीपैट की कंपलसरी काउंटिंग में पहला चुनाव कब हुआ? 2019 में। 2019 में किसकी सरकार थी? नरेंद्र मोदी जी की सरकार। अब आइए, वोटर आईडी कार्ड आया उन्नीस सौ तिरानबे चौरानबे में, जब पीवी नरसिम्हा राव की सरकार थी और टीएन शेषन ने जब कहा तो नरसिम्हा राव सरकार ने पूरी कोशिश की और एक ही चुनाव आयुक्त होता था, तीन चुनाव आयुक्त बनाए और कहा मेजॉरिटी से डिसीजन होगा। तब याद है कृष्णमूर्ति और वो गिल दोनों बनाए गए थे उस समय। तो पूरा सर से लेके पांव तक जोर लगा दिया कि वो व्यवस्थित ना होने पाए और आपके वो सारे लोग जो जो बदनाम रहे चुनावी हिंसा के लिए, लालू प्रसाद यादव जी की पार्टी बिहार में, मुलायम सिंह जी की पार्टी उत्तर प्रदेश में और आज ममता बनर्जी जी की पार्टी बंगाल में, वो सब आपके साथी रहे। और जहां जहां चुनाव एकदम स्मूथ होते चले गए, यूपी बिहार में उसके बाद आपका सुपड़ा साफ हो गया जब से वो रिगिंग और गोलियां चलना। अरे मैं दर्शकों को याद दिलाना चाहता हूं, लोग भूल गए, 1991 का इलेक्शन राजीव गांधी जी का आखिरी इलेक्शन था, गोलियां चली थी साहब। संजय सिंह जो हमारी पार्टी में, इनके गोली लगी थी, 22-23 लोग चार्जशीट हुए थे, सीधे गोलियां, बूथ कैप्चरिंग राजीव गांधी जी के जमाने में, और चंद्रशेखर जी की सरकार राजीव गांधी के समर्थन से उस समय में थी। इसलिए मैं कहना चाहता हूं महोदय, जब कोई बात करे तो बिल्कुल सामान्य सहज रूप से जो फैक्ट है उसको बोलिए, ईमानदारी से स्वीकार करिए कि अब जब चुनावी प्रक्रिया स्पष्ट और पारदर्शी हो गई है, कोई जरूरत नहीं है किसी पे अन्यथा के आरोप प्रत्यारोप लगाने की।
ठीक है, और
मुझे लगता है congress इससे बचे तो ज्यादा बेहतर होगा।
और जो भी तथ्य हैं, जो भी प्रमाण हैं, वो आप पुलिस के सामने, कोर्ट के सामने, ईसी के सामने रखिए, उसका फैसला हम यहां पर कर नहीं सकते। जो तथ्य हमारे सामने हैं, जो आंकड़े अभी सामने आ रहे हैं, वो हमें क्या बता रहे हैं, ये हम दर्शकों को जरूर बता सकते हैं। हमने किसान मुद्दों की बात कर ली, अब बात करते हैं जो लोग कह रहे हैं कि सारा जाट वोट गया congress को और गैर जाट वोट bjp के पाले में आया। ये भी सच नहीं है, क्योंकि काफी जो हिस्सा जाट वोट का भी है वो भी bjp के पास चला जाएगा।
नहीं, ये देखिए अभी हम लोगों ने क्या किया, जो कितना सीट है हरियाणा में जहां पर Jat voter more than twenty percent है, ठीक है, तो मतलब मेजोरिटी तो जाट डोमिनेटेड सीट है।
हम्म
तो हम लोगों ने क्या कर लिया, जो देखिए Jat voter more than twenty percent, तो देखिए टोटल हरियाणा में 37 सीट्स है,
ये सैंतीस सीटें नब्बे में से ऐसी हैं जहां पर जाट का 20 प्रतिशत से ज्यादा पॉपुलेशन है।
ज्यादा ज्यादा पॉपुलेशन है। अभी देख लेंगे तो अगर जाट वोट कंसोलिडेट हो रहा है इन फेवर ऑफ congress, तब क्या होगा, ये सीटों में congress को बहुत अच्छा परफॉर्मेंस करना चाहिए। तो हुआ क्या है इस बार हम लोग देख लेते हैं। अगर आप देखेंगे जो
सैंतीस में से 18 सीटें bjp जीती है और 17 जाट सीटें नहीं, 17 जाट सीटें bjp और 18 जाट सीटें congress, करीब करीब सेम है।
नहीं दे, देखिए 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 2019 से थोड़ा कंपैरिजन अगर करेंगे तो देखिए congress का 14 था, congress बढ़ के 18 हुआ, चार सीट का फायदा हुआ।
हम्म हम्म
bjp का था 12, ये पांच सीट बढ़कर 17 सीट्स में चला गया, ठीक है।
यानी कि ये जो जो कई सारी इनमें से सीटें होंगी जो कि आईएनएलडी और जेजेपी के पास थी, वो बट गई आधी आधी congress और bjp में।
हाँ हाँ नहीं, वो वही वही देखिए, वही देखिए, हाँ ये देखिए सात सीट इनका था और आईएनएलडी का एक था, तो ये जो आठ सीट है ये आठ सीट इनका घट गया, ठीक है। तो जाट डोमिनेट, आईएनएलडी दो सीट जीता है, बट उस दोनों सीट में जाट पॉपुलेशन बॉर्डर लाइन है, मतलब लेस देन जस्ट ट्वेंटी परसेंट है। तो देखिए जो जाट डोमिनेटेड सीट है वहां पर जहां पर congress एक्सपेक्ट कर रहा था जब बहुत अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे वहां पर स्वीप हो जाएंगे, तो वो नहीं हुआ, ठीक है।
हम्म स्वीप स्वीप हो जाएगा वहां पे।
एटीन सेवनटीन इस रेशियो में लगा, ऑलमोस्ट इक्वल इक्वल रहा। तो जाट वोट देखिए दो डिस्ट्रिक्ट पर्टिकुलरली मैं बोलना चाहता हूं, एक है भिवानी, भिवानी डिस्ट्रिक्ट में देखिए congress ने काफी खराब परफॉर्मेंस किया।
क्यों, वजह क्या रही, क्यों?
और एक रीजन देखिए अभी इनिशियली जो लग रहा है जो पार्लियामेंट इलेक्शन के बाद किरण चौधरी जी congress छोड़कर bjp में गया, ठीक है।
हम्म
तो तो उसमें क्या होगा, और उसमें बाकी कम्युनिटी के भी वोट है, बट उसका शायद कहीं ना कहीं पर कुछ इंपैक्ट पड़ा, ठीक है।
अच्छा,
और देखिए क्या जाट समुदाय का आप देखेंगे अभी हुडा जी है, बट
तो किरण चौधरी, श्रुति चौधरी काफी जाट वोट लेकर के bjp के पास आए
देखिए अभी देखिए क्या है, वो, वो, वो खुद की सीट जीते, और क्या देखिए शायद काफी नहीं होगा लेकिन इतना स्विंग करा पाया जिसमें bjp सीट जीत जाए, ठीक है।
और वो खुद अपनी भी सीट जीत गए। हम्म
और एक डिस्ट्रिक्ट देखिए जींद, बहुत ही स्ट्रॉन्ग जाट डोमिनेटेड डिस्ट्रिक्ट है। तो मैं अगर इन दोनों डिस्ट्रिक्ट का एक बार दिखा दूं कि क्या नंबर आया, अगर देखिए जींद में देखिए पांच सीट है टोटल, तो इस बार देखिए bjp ने चार जीत गया, ओके, congress ने सिर्फ एक जीता अभी तक।
हम्म पिछली बार जेजेपी थी सबसे आगे जींद में, अब ये सीटें सारी bjp ने खींच ली है।
आगे हाँ bjp में चले गए। देखिए ये ये क्या है देखिए, और जाट समुदाय दो आपका एक चौटाला फैमिली को फॉलो करता है, ठीक है, और इधर आप आप देख लीजिए श्रुति चौधरी ये का, मतलब वो जो फैमिली है उनका फैमिली को फॉलो करता है, हुडा जी भी है। तो कहीं ना कहीं पर मुझे अभी ये नंबर जो आ रहा है तो इसमें क्या है कि हुडा जी को बाकी जींद और आपको जो बोला भिवानी, भिवानी डिस्ट्रिक्ट का भी अगर आप देख लेंगे तो देखिए भिवानी में छह सीट है, पांच सीट देखिए bjp जीत गया और एक सीट सिर्फ congress जीता।
ठीक है,
तो तो कहीं ना कहीं पर जो चौटाला जी का जहां पर होल्ड था, जहां पर अभी श्रुति चौधरी जी का होल्ड था, उधर का जाट वोट कंसोलिडेट नहीं हो पाया congress के फेवर में।
तो आखिरी 30 सेकंड मेरे पास बचे हैं, इसको आप कैसे देखते हैं कि जो दो सबसे बड़े वोट थे सुरेंद्र राजपूत जी आपके, किसानों के और जाट के, और प्लीज ये मत कहिएगा कि ये सारे नतीजे ही फिक्स्ड हैं, पर यहां दिख तो रहा है, अब उचाना कलान की ही सीट है, वो भी bjp जीत गई, कुछ तो ये संदेश हरियाणा की जनता दे रही होगी।
देखिए पद्मजा, मैं आपसे बहुत जिम्मेवारी से कहता हूं कि जब हमने, हमारे बड़े नेताओं ने बहुत स्पष्ट रूप से प्रेस कॉन्फ्रेंस करके नतीजों को अस्वीकार किया है, तो उसके फिर अगर आप डिटेल्स में जाएंगे, हम तो पूरी जिम्मेवारी से मान रहे हैं, आप भी मान रहे थे कल तक और बाकी सारे लोग भी मान रहे थे कल तक कि हम लोग क्लीन स्वीप कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, और सारे के सारे हम ये कैसे कह दें कि हमको जाटों ने वोट नहीं दिया है, छत्तीस बिरादरी ने वोट नहीं दिया है। हम तो ये मान करके चलते हैं कि हमें सारी की सारी बिरादरियों ने वोट दिया है, तंत्र ने हमको हराया है, लोगों ने तो हमें जिताया है। हरियाणा की जनता को तो बारंबार प्रणाम है, वो चाहे किसान हो, चाहे जवान हो, चाहे महिलाएं हो और चाहे क्या नाम अग्निवीर वाले लोग हो, उन्होंने तो हमें जिताया है, हमको उनसे कोई शिकायत नहीं, उन्होंने तो झोली भर के वोट दिया है।
ठीक
हम तो उस झोली भर के उनका प्रणाम भी करते हैं और आभार भी करते हैं।
ठीक है, हम तो जो एनालिसिस कर रहे हैं उसी उसी बिना पर कर सकते हैं जो हमारे सामने प्रत्यक्ष है, जो तथ्य, जो आंकड़े हमारे सामने हैं। जब आप सबूत भी सामने रखेंगे उस पर भी हम चर्चा करेंगे। फिलहाल ये बात साफ है कि भले से ही कहीं congress और एनसी की सरकार बने, कहीं bjp की, पर जीत लोकतंत्र की जरूर हुई है जम्मू कश्मीर और हरियाणा में।